Hello friends, welcome to Platinum Classes. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class tenth employability skills book का chapter number one communication skills को। यह वीडियो का पार्ट थ्री है, तो पार्ट वन और पार्ट टू को भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। आपको बता दें कि हमारे चैनल पर क्लास टेन से रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, सारे सब्जेक्ट्स के वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइडेड है। तो आप हमारे चैनल से जुड़ने के लिए बस सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, ताकि आने वाले समय में जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैप्टर वन में अभी तक हम लोगों ने पढ़ चुका था कि टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन होता है based on the communication channel, जो कि वर्बल होता है और नॉन वर्बल होता है। दोनों में छोटा सा डिफरेंस क्या है, नॉन वर्बल का मतलब होता है कि जिसमें वर्ड्स का यूज़ नहीं करते हैं, और वर्बल का होता है जिसमें हम वर्ड्स का यूज़ करते हैं। फर्दर वर्बल को डिवाइड किया गया है ओरल और रिटन में। वर्बल में वर्ड्स को यूज़ करते हैं तो या तो हम ओरल बोलेंगे या तो लिख करके बोलेंगे। तो पिछली वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि नॉन वर्बल और वर्बल दोनों में बेनिफिट क्या होता है, दोनों में नुकसान क्या होता है, ओरल कम्युनिकेशन क्या होता है, सभी को हम लोगों ने डिस्कस कर चुका था। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं रिटन कम्युनिकेशन क्या होता है और उसके एडवांटेजेस क्या होते हैं, डिसएडवांटेजेस क्या क्या होते हैं। तो यहाँ पर रिटन कम्युनिकेशन का मतलब होता है एक ऐसा कम्युनिकेशन जिसमें हम या तो लिख करके या तो टाइपिंग करके या तो सिंबल्स को प्रिंट करके हम लोग कम्युनिकेट करते हैं। इसका कुछ एग्जांपल्स ऐसे भी है, बुक्स हो गया, पैम्फलेट्स हो गए, ब्लॉग्स, लेटर्स, ईमेल्स, एसएमएस, इस तरह के जो भी कंटेंट है उसे हम लोगों ने लिख करके बनाया है, इसीलिए उसे रिटन कम्युनिकेशन कहा जाता है। इसके कुछ एडवांटेजेस भी है, कुछ डिसएडवांटेजेस भी है। एक एक करके चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले एडवांटेजेस की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहला एडवांटेज है कि परमानेंट रिकॉर्ड बनता है। जिन बातों को हम लोगों ने पेपर में लिख चुका हूँ वह एक परमानेंट रिकॉर्ड बन गया है, तो वह आगे चल के फ्यूचर में कभी भी ज़रूरत पड़ेगा तो हम उसे देख सकते हैं। दूसरा है मेटिकुलस प्रेजेंटेशन, यानी कोई भी प्रेजेंटेशन हमें देना है, किसी बातों को रिप्रेजेंट करना है तो हम उसे अच्छे ढंग से लिख सकते हैं। बार ग्राफ, पाई चार्ट, इस तरह से अलग-अलग सिंबल्स को प्रेजेंट करके हम अपनी बातों को आसानी से लिख सकते हैं, समझा सकते हैं। तीसरा है इजी सर्कुलेशन। अगर आपको एक बात को बहुत जगह पहुंचाना है तो सर्कुलेट करना इजी होता है। जैसे कि पेपर में किसी बात को छपवा देते हैं तो वह पूरे शहर में, पूरे देश में फैल सकता है। उसके बाद आते हैं सूटेबल फॉर स्टैटिस्टिकल डेटा। इसका मतलब क्या होता है, कोई भी डेटा को अगर आपको स्टोर करना है कि जोग्राफिकल डिवीजन्स के बारे में कोई सर्वे हुआ है तो उस सर्वे को अगर आपको स्टोर करना है तो आप उसको रिटन कम्युनिकेशन में लिख सकते हैं।
पांचवा है प्रमोट्स गुडविल्स। अगर आप अच्छे ढंग से लिखते हैं, आप अच्छे ढंग से रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो आपकी अच्छाइयों को दिखाता है, वो आपकी उपलब्धियों को दिखाता है। यहाँ पर दोस्तों बच्चे एक बात से कंफ्यूज होते हैं, रिटन कम्युनिकेशन में सिर्फ पेपर वर्क नहीं, बस पेपर वर्क नहीं होता है, इसमें ईमेल्स और ऑनलाइन जो भी वर्क हम लोग टाइपिंग करते हैं वो भी रिटन कम्युनिकेशन में आता है, ठीक है। अब आते हैं डिसएडवांटेजेस। तो डिसएडवांटेजेस क्या क्या है? सबसे पहला है टाइम कंज्यूमिंग, लिखने समय हमें टाइम लगता है, बोलने में टाइम कम लगता है। दूसरा है नॉन फ्लेक्सिबल, एक बार जिस बातों को हम लोगों ने लिख चुका हूँ वह दोबारा चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है, वो नॉन फ्लेक्सिबल हो गया है, एक बार प्रिंट हो चुका तो उसको चेंज करना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होता है। तीसरा है नो स्कोप फॉर क्लैरिफिकेशन, मतलब कि अगर आप किसी डेटा को किसी को सौंप देते हैं तो ये, ये डिपेंड करता है कि जो पढ़ रहा है सामने वाला क्या कंक्लूड कर रहा है वह खुद जाने, आप उसमें कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दे सकते जब तक आप खुद से बताएंगे नहीं। फिर ये चौथा है डिमांड्स राइटिंग प्रोफिशिएंसी। इसका मतलब क्या होता है कि इस किसी बुक को लिखने में, किसी डेटा को लिखने में राइटिंग प्रोफिशिएंसी होना चाहिए, आपको उसमें पकड़ होना चाहिए, लिखने में पकड़ होना चाहिए कि आप किस तरह से सजा करके लिखेंगे कि सामने वाला अच्छे से समझ सके। और पांचवा डिसएडवांटेज क्या है कि रॉन्ग इंटरप्रिटेशन। कभी-कभी ऐसा होता है कि आप लिखते कुछ और है और सामने वाला पढ़ करके कुछ और समझता है। ऐसा आप लोगों ने examination में भी देखा होगा कि आप लिखना कुछ और चाहते हैं लेकिन आप लिख नहीं पाते हैं, इस कारण से टीचर भी आपके मार्क्स काट लेते हैं। अब आते हैं meaning and importance of feedback in communication. Communication में फीडबैक का क्या महत्व होता है उसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। तो सबसे पहले बताते हैं फीडबैक क्या होता है। फीडबैक का मतलब क्या होता है? The response given by the receiver to the sender, यानी कि आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो आप क्या करते हैं, फीडबैक लेते हैं। आप अपनी कंपनी के बारे में जानना चाहते हैं तो फीडबैक लेते हैं, आप उससे कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं और वहाँ से कुछ आंसर आता है आपके बारे में, तो वही एक फीडबैक हुआ। ये नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों हो सकता है, ठीक है, और दोनों ही आपके लिए फ़ायदेमंद होते हैं। फीडबैक किस तरह से होता है, कुछ कुछ देख लीजिए, जैसे एडवाइस दे सकता है कोई, कुछ रिजल्ट्स बता सकते हैं, रेटिंग कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, सर्वे बता सकते हैं, ओपिनियन और रिस्पॉन्स और आइडिया, मतलब इस तरह के कोई भी चीज़ आप फीडबैक में बता सकते हैं, ठीक है। फीडबैक से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। In communication process receivers respond to the messenger received from messages received from sender. Sender ने कोई मैसेज किया, कुछ क्वेश्चन पूछा, उसका जो आंसर दे रहा है रिसीवर, उसे ही हम कहते हैं फीडबैक। फीडबैक नॉन वर्बल भी हो सकता है और वर्बल भी हो सकता है। बोल करके फीडबैक दे सकते हैं और मतलब वर्ड्स का यूज़ करके भी कर सकते हैं और बिना वर्ड्स के यूज़ किए भी कर सकते हैं, ठीक है।
आप ईमेल्स के थ्रू कर सकते हैं, कमेंट्स के थ्रू कर सकते हैं और क्या एसएमएस के थ्रू भी आप फीडबैक ले सकते हैं। ठीक है, तो ये फीडबैक के बारे में थोड़ी सी डिटेल्स थी, तो वो आप अच्छे से समझ गए होंगे। अब आते हैं कम्युनिकेशन बैरियर्स। ये most of the important topic है इस चैप्टर का, तो इस चैप्टर के इस टॉपिक को बिल्कुल अच्छे से पकड़ लीजिए, इससे एक क्वेश्चन जरूर आपको देखने को मिलेगा। कम्युनिकेशन बैरियर्स क्या होता है? बैरियर्स का मतलब होता है रुकावटें, और कम्युनिकेशन मतलब जो आप बातचीत करते हैं, जो आप कन्वे करना चाहते हैं मैसेज, उसमें रुकावट क्या-क्या आता है। तो कम्युनिकेशन बैरियर्स में कुछ-कुछ कॉमन कम्युनिकेशन बैरियर्स है, उसको अभी डिस्कस करते हैं। सबसे पहला था यूज़ ऑफ जैगरन, जार्गन्स। इसका मतलब क्या होता है कि आप अनफैमिलियर वर्ड्स को यूज़ कर रहे हैं। अब कोई मेडिकल प्रोफेशनलिस्ट के पास आप जाते हैं और मेडिकल के टर्म्स वो बोलता है तो आपके लिए वो अनसुना होता है, आप उसको नहीं समझ सकते हैं, तो वो भी एक आपके लिए कम्युनिकेशन बैरियर बन गया। दूसरा हो गया इमोशनल बैरियर, यानी कभी-कभी इमोशनल अटैचमेंट भी होता है कि आप किसी को अपनी बातें बताना चाहते हैं या नहीं बताना चाहते हैं। उसके बाद है differences in perception and view point. अलग-अलग परसेप्शन होते हैं कि यार सामने वाला बंदा तो देखने में ही गरीब दिख रहा है, वो परसेप्शन बैठ गया है, तो वो भी तो अब आप उसके पास जा कर के कम्युनिकेट नहीं करिएगा, हो सकता है, तो ये भी एक कम्युनिकेशन बैरियर्स में आता है। उसके बाद आता है फिजिकल डिसेबिलिटीज़, कि फिजिकल डिसेबल लोग से भी कम्युनिकेशन करना प्रॉब्लम हो सकता है। मान के चलिए किसी को बोलने में प्रॉब्लम, वो बोल नहीं सकता है, तो वो भी एक बैरियर में ही आता है। ठीक है, लैंग्वेज प्रॉब्लम भी आता है। तो लैंग्वेज प्रॉब्लम क्या होता है कि अगर आप कोई और लैंग्वेज जानते हैं, मैं कोई और लैंग्वेज जानता हूँ, तो दोनों में बातचीत करना पॉसिबल नहीं है। एक्सपेक्टेशंस प्रेजुडाइज, इसका मतलब कुछ आप एक्सपेक्ट करते सामने वाला से और वो उस लायक नहीं है, तो डैट मीन्स कि कम्युनिकेट करने में आपको प्रॉब्लम हो सकता है। और लास्ट वन है कल्चरल डिफरेंसेस। कभी-कभी अलग-अलग कल्चर होते हैं, सबके अलग-अलग लोगों के व्यवहार होते हैं, तो उस तरह से उन लोगों में भी जो कम्युनिकेशन है वो अच्छे से इस्टेब्लिश नहीं हो पाता है। तो हम लोगों ने अभी देखा कि कम्युनिकेशन बैरियर्स क्या-क्या होता है, और अब हम लोग देखेंगे कि कम्युनिकेशन बैरियर्स को हटाएंगे कैसे। तो इसके टोटल तीन पॉइंट है, तीनों पॉइंट को अच्छे से समझ लीजिएगा और नोट्स बना लीजिएगा। सबसे पहला है एक्टिव लिसनिंग। पहला बात ध्यान रखिए कि अगर आप कम्युनिकेट करना चाहते हैं अब अच्छे से, तो सबसे पहले आपको सुनना होगा। पहले सामने वाले की बातों को सुनिए, समझिए, और जब समझ लीजिएगा तभी आपको उसके बारे में बताना है, आप उससे कम्युनिकेट कर सकते हैं। यहाँ पर एक्टिव लिसनिंग का मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि एक्टिव लिसनिंग मतलब कि एक होता है कि एक्टिव लिसनिंग मतलब कि बस आँख खुले है, शरीर सामने है और सुन रहे हैं, वो एक्टिव लिसनिंग का मतलब नहीं होता है। एक्टिव लिसनिंग का मतलब क्या होता है, परफेक्टली आप वो ग्रैब कर रहे हैं कि सामने वाला क्या बोल रहा है, आप उसकी बातों को समझ रहे हैं।
दूसरा है use of simple language. Simple language का आपको यूज़ करना, जब भी कम्युनिकेट करिए कोशिश करिए कि वही वर्ड्स को यूज़ करिए जो कॉमन है। ऐसा नहीं है कि आपको अच्छी इंग्लिश आती है, सामने वालों को नहीं आती है तो आप ज़्यादा हार्ड वर्ड्स को यूज़ करिएगा। जो कॉमन वर्ड्स है आप उसे यूज़ करिए, सिंपल लैंग्वेज यूज़ करिए। और लास्ट है कंस्ट्रक्टिव फीडबैक। आप लोगों से फीडबैक लीजिए कि आप कम्युनिकेट कैसे करते हैं, आपके बोलने में, आपके हाव भाव में क्या-क्या चेंजेस लाने हैं। तो नेगेटिव पॉजिटिव जो भी आपको फीडबैक आ रहा है आप उस फीडबैक के अनुसार अपने आप को चेंजेस लाइए। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोगों ने कम्युनिकेशन बैरियर्स देखे और बैरियर्स को किस तरह से हटाएंगे उसके तीन टॉपिक्स देखे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप हमारे चैनल के लिए नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि आने वाले समय में ये पूरे साल में class 10 से रिलेटेड जितने भी वीडियोस होंगे सारे आपको मिलते रहे। और दोस्तों एक बात और कि आपको इसका pdf notes link description box में मिल जाएगा, वहां से जाके डाउनलोड कर लीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कर दीजिए। Thank you and have a nice day.